स्वादिष्ट खाना, ब्लैंकेट, चाय की रिक्वेस्ट, ये सारे साइन है कि सर्दियों ने हमारे काम को काफ़ी ज़्यादा बढ़ा दिया है। लेकिन जिस तरह से हर चीज़ का एक अच्छा पार्ट और एक बुरा पार्ट होता है, सर्दियों के सीज़न का भी कुछ ऐसा ही हाल है। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ कुछ Winter Organization के ऐसे Hacks एंड आइडिया शेयर करने वाली हूँ, जिसे फॉलो करके आपकी सर्दी के हर एक दिन बहुत ही आसान से जाएंगे और आप हर सीजन का मजा यूं ही ले पाएंगे। तो बिना देरी करते हुए आज का ये बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग सा वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। Let's start. तो लास्ट संडे को मैं गई थी नर्सरी। वैसे तो Winter Season में लगने वाले प्लांट्स को मैंने पहले ही लगा दिया था, लेकिन मेरा कुछ हाल ऐसा हो गया कि संडे को बिना नर्सरी जाए बिना मैं रह नहीं पाती हूँ। तो इस बार लेके आए हैं इस तरह के छोटे गेंदे के प्लांट और ये रेड रोजेस, बहुत ही स्मॉल साइजेस में। हमारे यहाँ पर लोकल भाषा में इसे कहा जाता है चाइनीज रोज, क्योंकि मैंने इसे अपने लास्ट Winter Season में भी लगाया था और ये सिर्फ Winter Season ही रोज देते हैं, बट इतनी ज़्यादा क्वांटिटी में देते हैं कि आपके गार्डन का लुक बहुत ही ज़्यादा निखर जाता है। बट प्लांट्स तो मैं ले आई, बट देखा कि बालकनी तो पूरी तरीके से फुल हो चुका था। अब यहाँ पर एक भी प्लांट लगाने की जगह नहीं थी, क्योंकि यहाँ पर हम फ्रेश भी होते हैं और यहाँ पर मेरा एक वॉशिंग मशीन भी रखा हुआ है। पति ने समझाया था कि हमारे घर पे और प्लांट्स रखने की जगह नहीं है, लेकिन तभी वहाँ पर मैं नहीं मानी। बट अब मुझे लग रहा है कि अब मुझे कुछ आइडियाज़ लगाने पड़ेंगे। चलिए आइडियाज़ लगाने से पहले आपको आपको छोटा सा अपना गार्डन टूर भी करा देती हूँ। सबसे पहले यहाँ पर आप टमाटर देख सकते हो, जो मैंने एक महीने पहले ही लगाया है। Then यहाँ पर मोगरा है, पीले वाले कनेर है और ये टमाटर का और एक प्लांट है जिसमें फूल आ चुके हैं। टाइप्स ऑफ मनी प्लांट ये रहा। गुड़हल के पौधे हैं, जेड प्लांट है और कुछ ऐसे प्लांट्स हैं जो घर के लिए काफी ज्यादा ही अच्छे होते हैं। नेक्स्ट इधर मैंने लगाए हैं गेंदे के फूल बड़े वाले और ये red roses and areca palm tree. Areca palm tree का एक और पॉट मेरे घर के अंदर है और अंदर तो आपने कई बार देखा कि मनी प्लांट्स के बहुत सारे वेरिएंट्स हैं। तब अब आ जाते हैं जुगाड़ की तरफ। इस बार जब नर्सरी गई थी तो लेके आए थे इस तरह के हैंगिंग प्लांटर, जिसे मैं हैंग करके अपने बहुत सारे प्लांट्स को लगा सकती हूँ। बट इन कामों को करने से पहले, उससे पहले हूँ मैं एक माँ, एक गृहिणी। याद आया कि बच्चों को नहाना भी है। तब मैं आरव को गई सबसे पहले नहाने और उसे तैयार करके कुछ खिलौने दिए, क्योंकि उनके Winter वेकेशन स्टार्ट हो गए, अब वो 24 घंटे हमारे साथ रहते हैं। तो हमारे कुछ काम तो ऐसे ही बढ़ गए हैं। Then इन कामों को निपटाने के बाद अब मैं आ गई अपने काम को फिनिश करने की तरफ। तो किसी भी प्लांटर में पॉट लगाने से पहले उसमें एक अच्छा ड्रेनेज होना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ताकि पानी का ड्रेनेज वहाँ पर बना रहे। यहाँ पर अंदर मैंने कुछ होल किए और बाहर की तरफ होल किए ताकि पानी कहीं भी ब्लॉक ना हो। अब मैं कुछ रेडीमेड सॉइल बना के रखती हूँ, ताकि जब कुछ प्लांट्स लगाना हो तो सॉइल प्रिपरेशन में मेरा टाइम वेस्ट ना हो। एक ही बार जब बड़े क्वांटिटी में सॉइल बनाती हूँ तो इस कामों को निपटा के मैं एक बोरे में इन्हें बंद करके रख लेती हूँ।
अब मैं लगा रही हूँ ये रेड रोजेस और उसके बाद मैंने लगाया ये गेंदे के प्लांट। क्योंकि Winter Season स्टार्ट हो गया, बच्चे घर पे हैं और अगर आप कोई काम करते हैं तो उन्हें अपने कामों में इंगेज कीजिए। आप उससे प्यार से समझाइए कि आप क्या कर रहे हैं और छोटे-छोटे हेल्प जब उनसे आप लेते हैं तो उनको भी मजा आता है और आपके काम भी आसान हो जाते हैं। क्योंकि ये प्लांट लग चुके हैं, अब मैं इसे हैंग कर रही हूँ। तो विदाउट एनी स्पेस आप अपने वर्चुअल स्पेस को क्रिएट करके अपने बहुत सारे प्लांट्स को यूं ही हैंग कर सकते हैं। क्योंकि Winter Season ऑन है और, और अभी तक मैंने शूज ऑर्गेनाइज नहीं किया था, तो आज का दिन मैंने अपने शूज Organization को दिया था। तो जब मैं मेन गेट की क्लीनिंग कर रही थी तो जितने सारे शूज एंड सैंडल जो हम गर्मी के दिन में पहनते हैं उन्हें मैंने निकाल लिया है और यहाँ पर काफी जगह भी बन गया है। अब मैं अपने दूसरे सेक्शन घर की तरफ आऊंगी जहाँ, जहाँ पर मैं अपने बहुत सारे शूज ऐसे रखती हूँ जो रेयरली यूज होते हैं या सीजन वाइज हम उसे यूज करते हैं। तो ये वाली जूती मैंने निकाली जो मैं ठंड के दिनों में पहनूंगी और उसके बाद और उसके बाद देखिए कि यहाँ का भी Organization पूरी तरीके से बिगड़ चुका था। तो जब हाथ लगाया ही है तो पूरी अच्छी तरीके से साफ क्यों ना किया जाए। यहाँ पर कैबिनेट का मैंने सारा सामान निकाला, काफी ज्यादा धूल थी तो, तो एक बार बस कपड़ा मार देंगे तो ये सारे साफ हो जाएंगे। रिसेंटली एक वेडिंग सीजन में गए थे तो बहुत सारे सैंडल निकले थे, आरव के बूट निकले थे, तो उन्हें सही स्पेस पे देना काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो जैसे कि बच्चों के बहुत सारे शूज रहते हैं तो उसके लिए मैंने एक बड़ा सा इस तरह के जूते का डब्बा यूज करती हूँ जिसमें आरव के 3 शूज एंड सैंडल आराम तरीके से आ जाते हैं। तो जब आप वेडिंग सीजन पे जाए या बाहर जाए, वेकेशन पे जाए और उस समय आपको समय ना मिले अपने चीजों को अरेंज करने का, ऑर्गेनाइज करने का, तब आप उसे वहीं पे छोड़ दें। But as soon as possible, यानी जब आपको समय मिले तब आप इन कामों को निपटा लें। ऐसा करने से आपके हर चीज हर वक्त के लिए ऑर्गेनाइज रहेंगे। तो यहाँ पर कुछ ऐसे सैंडल भी थे जिसके लिए ना तो मेरे पास बॉक्सेस थे, लेकिन उसे मैं सिर्फ वेडिंग सीजन या कुछ ओकेजन में यूज करती हूँ। तो अब बात आते हैं कुछ Hacks की। हमारे घर पे Winter Season में बहुत सारे ऐसे सॉक्स निकले होंगे जिसका एक जोड़ा आपको नहीं मिल रहा होगा या उसका रबर ढीला हो गया होगा या बच्चों के सॉक्स इस तरीके से फट गए होंगे। उसे फेंकने के बजाय आप उसे अपने घर पे बहुत तरीकों से यूज कर सकते हैं। पहला तरीका ये है कि आप इस तरह के जो एक्सपेंसिव सैंडल होते हैं जिसे आप कम यूज करते हैं उसे आप इसमें लगा के रख दें, ना तो डस्ट लगेगा ना, ना तो उसमें लगे हुए वर्क या स्टोन इधर उधर होंगे और हर वक्त आपका सैंडल न्यू का न्यू नजर आएगा। तो इस तरह से मैंने एक जुगाड़ लगाया और अब कुछ Winter Season के कुछ सैंडल निकले थे तो उसे हम ले लेंगे और बाहर मेन गेट की तरफ रख देंगे ताकि हर सीजन हम हर चीज को एंजॉय कर सके। क्योंकि यहाँ, यहाँ पर मैंने शूज एंड सैंडल का काम किया था तो, तो काफी ज्यादा बालू वगैरह लग गए थे। तो जहाँ पर मैं अपने शू ऑर्गेनाइज करती हूँ वहीं पर मैं अपने वैक्यूम क्लीनर भी रखती हूँ ताकि इसे हर वक्त यूज करना मेरे लिए ईजी रहे। तो इसे भी अब अपनी जगह पर रख देंगे और इसके पार्ट्स को भी। नाउ ये काम ही मेरा कंप्लीट हो चुका है। तो यहाँ तक तो आपने देखा सर्दियों के बहुत सारी अच्छी चीजें। अब बात करते हैं सर्दियों कुछ ड्रॉबैक्स की। सर्दियों के सीजन हमारे स्किन को बिल्कुल भी पसंद नहीं है क्योंकि हमारे स्किन ड्राई हो जाते हैं, फ्रिजीनेस आ जाता है और एक रूखापन आप अपने स्किन में हमेशा ही देखते होंगे।
मैं भी आप ही की तरह एक गृहिणी हूँ, आप ही की तरह एक माँ हूँ, होम मेकर हूँ। तो मुझे भी सर्दियों के छोटे दिन में अपने आप के लिए सेल्फ केयर के लिए टाइम नहीं मिलता, लेकिन कुछ ऐसे इजी Hacks को फॉलो करती हूँ से मैं अपना सेल्फ केयर का टाइम भी निकाल लेती हूँ। एक बोल लिया है मैंने यहाँ पे, इसमें डालेंगे वैसलीन या कोई भी पेट्रोलियम जेली। उसके बाद मैं यहाँ पर डाल रही हूँ कॉफ़ी। दोनों को अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। वेल, यहाँ पर ये दोनों चीज़ें अच्छी तरीके से मिक्स नहीं होगी, बस आपको दोनों इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरीके से बाइंड अप कर लेना है। अब आ जाते हैं कि इसे लगाना कैसे है। आप क्या करें कि सबसे पहले इसे अपने हाथों में ले लें, हाथों में रब करें। हाथों में रब करने से ये चार्ज हो जाएंगे और आपकी स्किन में बहुत अच्छी तरीके से काम करेंगे। कॉफ़ी यहाँ पर आपकी स्किन को स्क्रब करने में काम आएगा और पेट्रोलियम जेली आपकी स्किन में नरिशमेंट लाएगी। तो ये बहुत ही अच्छा है कि आपकी स्किन बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगी। इसे आप दो मिनट अच्छी तरीके से स्क्रब करें और पाँच मिनट एज इट इज़ रहने दें। उसके बाद अपने चेहरे को वॉश कर ले। सूखापन, ड्राइनेस की प्रॉब्लम हमारे स्किन में आ जाती है, ये प्रॉब्लम इस हैक से कम्प्लीटली आपकी दूर हो जाएगी। का नाउ अब हो गया रात का समय और मेरे घर में सर्दियों के सीजन में एक मैंडेटरी चीज है, वो है गोंद के लड्डू। वो बनाना काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्योंकि आज डिनर जल्दी बन गया था तो मुझे समय मिला था, इसलिए मैंने सोचा कि क्यों ना गोंद के लड्डू को बनाया जाए। तो गोंद के लड्डू को बनाने के लिए जो इंपॉर्टेंट बातें होते हैं वो मैं आपके साथ शेयर करूंगी और इसे आप इजी तरीके से कैसे बना सकते हैं वो भी बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने शुद्ध देसी घी लिया, यहाँ पर लिए 100 ग्राम गोंद। लेकिन हमें 100 ग्राम गोंद को ऐसे नहीं फ्राई करना है, हमें इसे बैचेस में फ्राई करना है। बैचेस में फ्राई करने से क्या होगा कि ये बहुत ही अच्छी तरीके से फ्राई होंगे और इसे हम लो टू मीडियम फ्लेम पे फ्राई करेंगे। वरना क्या होगा कि अगर हम इसे हाई फ्लेम पे फ्राई कर दे तो गोंद का ऊपरी हिस्सा तो पूरी अच्छी तरीके से ब्राउन हो जाएगा, लेकिन अंदर की तरफ ये कच्चा रह जाएगा। और एक और साइन है इसे पता लगने कि ये फ्राई अच्छी तरीके से हुए कि नहीं, कि सारे गोंद के दाने अलग-अलग हो जाएंगे। तब मान लीजिए कि आपका गोंद बहुत ही अच्छी तरीके से फ्राई हो चुका है। गोंद के लड्डू हर ग्रोसरी शॉप में सर्दी के सीजन में अवेलेबल हो जाते हैं। आपको बस कहना है कि हमें खाने वाला गोंद दीजिए। देन गोंद को फ्राई करने के बाद अब मैं कुछ ड्राई फ्रूट्स को फ्राई कर रही हूँ। यहाँ पर मैंने सबसे पहले बादाम को डाला है क्योंकि फ्राइंग टाइम थोड़ा सा ज्यादा होता है। उसके बाद डालेंगे काजू। काजू को भी हम अच्छी तरीके से एक बोल में फ्राई करके निकाल लेंगे। देन डालेंगे यहाँ पर किशमिश। आप यहाँ पर कुछ और ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हैं, आप यहाँ पर वॉलनट का यूज कर सकते हैं, आप यहाँ पर पिस्ता का यूज कर सकते हैं। तो किशमिश भी अच्छी तरीके से फ्राई हो गया, इसे हम निकाल लेते हैं। अब थोड़ा सा घी यहाँ पर मैं और ऐड कर रही हूँ। लास्ट में बताऊंगी कि कितने लड्डू बने, कितना घी लगा और कितनी सारी चीजें लगी। उसके बाद यहाँ पर मैं डालूंगी आटा। आटा लगभग यहाँ पर मैंने 1 किलो का यूज किया है और आटा का यूज करने से ये लड्डू बहुत ही ज्यादा हेल्दी हो जाते हैं। कोई भी इसे खा सकता है, आप डाइट में इसे ले सकते हो, डाइट आप इसे डाइट में भी ले सकते हैं। और आटा को डालने के बाद यहाँ पर मैंने थोड़े सा सूजी को भी यूज किया है। और ठंड के सीजन में जो हमारे बैक पेन होते हैं, घुटनों में दर्द होता है, कंधों के पास जो दर्द होता है और ठंड काफी लगती है, ये सारे जो ठंड की प्रॉब्लम है, रोजाना एक लड्डू का सेवन करने से ये प्रॉब्लम कंप्लीटली दूर हो जाएगी। और ध्यान देने की बात यहाँ पर ये है कि आटा को आपको हाई फ्लेम पे नहीं, बिल्कुल लो फ्लेम पे फ्राई करना है। अच्छी तरीके से आटा पकना चाहिए, उसका कच्चापन दूर होना चाहिए। अब आ जाते हैं इधर। इधर क्या करेंगे कि जो ड्राई फ्रूट्स हमने फ्राई किए थे उसे हम कोर्सली ग्राइंड कर लेंगे। और ग्राइंड आपको पूरी तरीके से नहीं करना है, आपको अपने मिक्सर ग्राइंडर को एक सेकेंड चलाना है, बंद करना है, फिर एक सेकेंड चलाना है। तो ये कुछ ऐसा नजर आएगा। अब मैंने यहाँ पे एक ग्लास लिया है जिससे मैं गोंद को क्रैक करूंगी और गोंद का क्रैक हो जाने के बाद इसमें ड्राई फ्रूट ऐड करेंगे। अब आटा भी अच्छी तरीके से पक चुका है तो आटे को भी इसमें मिक्स कर देंगे। देन वही मिक्सर ग्राइंडर में मैंने आधा कप चीनी का यूज किया है जिसे मैंने पाउडर फॉर्म में बना लिया है। तो इस लड्डू को बनाने के लिए ना तो आपको गुड़ की जरूरत है, ना तो आपको चाशनी की जरूरत है। आप सिर्फ पाउडर शुगर डाल दे, क्या होगा कि सारी चीजें गर्म है तो चीनी ऐसे ही पिघल जाएगी। सारी चीजों को मिक्स करने के बाद इसे इस तरह से सेट कर लेंगे ताकि इसके अंदर की गर्माहट बाहर ना आए और अपने हाथों में लगा लेंगे पानी। पानी को लगाने के बाद इसके अच्छे तरह से लड्डू बनाएंगे। क्योंकि ये काफी ज्यादा लड्डू है इसलिए मैं आ गई हूँ अपनी लिविंग रूम के एरिया में, हेल्प ले रही हूँ अपने हस्बैंड का, क्योंकि हर साल हम दोनों मिलके लड्डू बनाते हैं, क्योंकि सबसे ज्यादा लड्डू अमित ही खाता है और उसी की फरमाइश थी कि आज गोंद की लड्डू बनाया जाए तो थोड़ा सा काम उससे भी लेना बनता है। तो इस तरह से हमने मिल के यहाँ पर लगभग 50 गोंद के लड्डू बनाए हैं। आई थिंक 50 से भी ऊपर है। 1 किलो लगभग आटा लगा और 250 ग्राम हमारी घी लगी। तो 2 जार में मैं इसे फिल कर रही हूँ। काफी ज्यादा हेल्दी लड्डू है, एक बार ठंड के सीजन में जरूर ट्राई करें, आपके सारे प्रॉब्लम यूं ही दूर हो जाएंगे। So that's all for today. अगर आपको मेरी ये सारे आइडियाज पसंद आए हो तो जाते जाते इस वीडियो को लाइक जरूर करें, अपनी फैमिली एंड फ्रेंड्स तक इस वीडियो को जरूर पहुंचाएं। मैं प्रिया आप लोग के लिए इस तरह यूजफुल वीडियो जरूर लाऊंगी। तब तक के लिए बाय बाय।